Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech. तो फ्रेंड्स, अगर आपका channel monotize है और आप अपनी video me ek se jyada ad लगाना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप अपनी YouTube videos के अंदर एक से ज़्यादा ऐड यानी multiple ads को कैसे लगा सकते हैं। तो multiple ads के लिए क्या कंडीशंस होती हैं और इनको लगाते टाइम किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये सब मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। इसमें हमें सबसे पहले यहाँ पे गूगल क्रोम ब्राउज़र मैंने ओपन कर रखा है, आपको भी ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमें टाइप करना है www.youtube.com और एंटर कर देना है। अगर आप ये अपने मोबाइल फ़ोन से करना चाहते हैं तो उसमें आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और उसे डेस्कटॉप साइड में कन्वर्ट कर लेना है और उसके बाद इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करना है जो मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। उसके बाद आपको अपने यूट्यूब चैनल में लॉगिन कर लेना है। मैंने लॉगिन किया हुआ है तो यहाँ पे राइट कॉर्नर में ऊपर क्लिक करेंगे अपने आइकन पे और यूअर चैनल के अंदर जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे कस्टमाइज चैनल के ऊपर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। ये आपका यूट्यूब का स्टूडियो है, ये लिखा भी हुआ है यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो डैशबोर्ड। तो फ्रेंड्स, इसमें मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि आपकी जो multiple ads हैं उनको लगाने के लिए क्या कंडीशन होती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी वीडियो आठ मिनट से ज़्यादा की है, आठ मिनट की वीडियो है या उससे ज़्यादा की है, तभी आप उसमें ऐड लगा सकते हैं, मल्टीपल ऐड। मतलब आपकी वीडियो आठ मिनट से ज़्यादा की होनी चाहिए अगर आपको उसमें मल्टीपल ऐड लगानी है तो, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसमें दो तरीक़ों से आप मल्टीपल एड्स लगा सकते हैं। यहाँ पे ये आपको क्रिएट का आइकन दिखाई दे रहा है, उसमें पहला तरीका यही है कि आप इस क्रिएट वाले आइकन पे जब अपलोड वीडियो पे क्लिक करते हैं, जैसे मैं यहाँ से कोई फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे हम अपलोड करते हैं, डमी फाइल मैंने उठा ली, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आप जब मोनेटाइजेशन पे क्लिक करते हैं, ये हम नो कर लेंगे, अब हो जाएगा ये मोनेटाइजेशन। तो आप यहाँ से भी उसमें ऐड लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं। एक तो तरीका ये होता है, ठीक है। और अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, इसे काट देते हैं। तो दूसरे तरीके में क्या है कि आपको कंटेंट के अंदर जाना है, मतलब आपको अपनी वीडियो को इसमें अपलोड कर देना है और उसे प्राइवेट रखना है, प्राइवेट में करके, ठीक है। और कंटेंट के ऊपर जाना है आपको फिर, तो हम ये कॉन्टैक्ट पे आ गए, इसमें हमें सारी वीडियोस हमारी दिख जाएंगी। तो हमारी जो वीडियो आठ मिनट से ज़्यादा की है हम उसी में मल्टीपल ऐड लगा सकते हैं। तो मैं आपको एक वीडियो सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो जब आप उसे अपलोड कर लेंगे प्राइवेट मोड में तो उसके बाद आपको इस सेक्शन पे जाना है, उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको लेफ़्ट साइड में एक ऑप्शन दिखाई देगा मोनेटाइजेशन का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सारी एड्स दिखाई दे जाएंगी, display, overlay, sponsor cards, skippable video ads, non skippable video ads, ये सारी आपको दिख जाएंगी। और यहाँ पे नीचे ये भी लिखा हुआ है बिफोर वीडियो भी इसमें ऐड लगी हुई है, ड्यूरिंग वीडियो भी है और आफ्टर वीडियो भी है। तो इसमें आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि आप यूट्यूब अब जो 2021 में यूट्यूब का जो अपडेट है उसमें आपको अपनी वीडियोस के अंदर अगर आपकी वीडियो आठ मिनट से ज़्यादा की है तो आपको उसके अंदर ऐड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ऑटोमेटिक यूट्यूब अपनी तरफ से उसमें ऐड लगा देता है दो तीन। पर आप चाहते हैं उसमें ज़्यादा ऐड लगाने के लिए तो वो आपको कैसे करना है, यहाँ पे आपको मैनेज मिड रोल्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये तीन ऐड इसमें लगी हुई हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये ऐड मैंने नहीं लगाई, ये ऑटोमेटिक यूट्यूब ने लगाई है, क्योंकि मेरी वीडियो जो है वो 11 मिनट की है, 8 मिनट से ज़्यादा की है, इसलिए ऑटोमेटिक इसमें वीडियो ऐड लग गई हैं। मगर आप अगर अब मैनुअली इसमें लगाना चाहते हैं तो वो आपको कैसे लगानी है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ से इन सबको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये जो एड ब्रेक आपको दिखाई दे रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आप टाइमिंग डाल सकते हैं, यहाँ पे जितने भी टाइम पे आप चाहें, या फिर आप इसको यहाँ से पकड़ के यहाँ पे स्क्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये टाइमिंग चल रही है यहाँ पे भी। तो आपको जहाँ पे भी पहली ऐड लगानी हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा पहली ऐड आप वन मिनट के बाद लगाएं, कम से कम एक मिनट, ठीक है। तो पहली ऐड हम एक मिनट पे लगाते हैं, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ ज़ीरो वन, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे देख सकते हैं आप, ब्लू आइकन ये लग गया है यहाँ पे ऐड। उसके बाद फिर से ऐड ब्रेक पे क्लिक करेंगे तो अब दूसरी ऐड मैं चाहता हूँ कि मुझे जो दूसरी ऐड है वो कम से कम चार मिनट, मतलब तीन से चार मिनट की दूरी पे हमें दूसरी ऐड लगानी है। तो मैं इसे यहाँ पे यहीं पे ऐड पे क्लिक कर देता हूँ, इसमें मैं यहाँ पे लिख देता हूँ चार, ठीक है। तो इसमें ये चार मिनट के ऊपर लग गई है, देख सकते हैं आप। तो मैं आपको बता दूं, आपको पहली ऐड तो एक मिनट पे लगानी है और दूसरी बाकी एड्स के बीच में आपको तीन से चार मिनट का गैप देना है।
और अगर आपकी 10 से 15 मिनट की वीडियो है तो उसमें आप 20 मिनट तक की वीडियो है तो उसमें कोशिश करें आप दो या तीन ऐड ही लगाएं, ज़्यादा ऐड ना लगाएं, ठीक है। अगर आपकी एक घंटे की वीडियो है उसमें भी आप ज़्यादा ऐड ना लगाएं, तीन चार मिनट के गैप पे ना लगाएं, उसमें आप अपने टाइम इंटरवल को बढ़ा दें, उसमें कम से कम आप सात से आठ मिनट का गैप रखें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ऐड तीन तीन चार चार मिनट पे एक घंटे की वीडियो में ऐड आएगी तो उससे आपका व्यूअर इरिटेट हो जाएगा, ठीक। तो इस चीज़ों को ध्यान रखना है आपको एड्स लगाते समय। जैसे मैंने यहाँ पे लगा दी, फिर से ऐड ब्रेक करेंगे और यहाँ से इस पर सेवन लिख देंगे, यहाँ से जैसे सेवन लिख दिया मैंने, जीरो सेवन, ठीक है। तो ये तीन ऐड हो गई है हमारी इसमें। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो मैंने तो इसमें ऐड लगा रखी है तो मैं इसको अभी डिस्कार्ड कर देता हूँ, ठीक है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे वहाँ पे, तो यहाँ पे ये सेव का आइकन है, ये हाईलाइट हो जाएगा और आपको इस पर क्लिक कर देना है, तो आपकी वो सेटिंग इसमें सेव हो जाएगी। और इस तरीके से आपकी वीडियो के अंदर multiple ads लग जाएंगी। तो multiple ads लगाने का मेन पर्पज़ ये होता है कि उससे अगर आप अपनी video me multiple ads लगाएंगे तो उससे आपका रिवेन्यू ज़्यादा जनरेट होता है, क्योंकि जितनी ज़्यादा एड्स होंगी उतने ज़्यादा क्लिक्स होंगे, तो आपका रिवेन्यू उतना ज़्यादा जनरेट होगा। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो के अंदर multiple ads को ऐड कर सकते हैं और अपने रिवेन्यू को बढ़ा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको पता लग गया होगा कि आप अपनी वीडियोस के अंदर एक से ज़्यादा एड्स को कैसे लगा सकते हैं और उससे कैसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, लास्ट में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहता हूं कि अगर आपका चैनल न्यू है, उस पर व्यूज़ कम आते हैं, तो आप इन multiple ads को ना लगाएं। मतलब यूट्यूब जो अपनी तरफ से ऐड इसमें लगा देता है वो रहने दें, बाकी आप इसमें अपनी तरफ से ऐड ना लगाएं, क्योंकि उससे क्या होता है, हमारा एडसेंस का जो सीटीआर है वो हाई होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.